नमस्कार दोस्तों, Jovial Study के इस प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि यूजीसी नेट एग्ज़ाम में ज़्यादा दिन शेष नहीं रह गए हैं, ठीक है। तो इसके पहले वाले वीडियो में आप आपने पढ़ा था डाटा इंटरप्रिटेशन का के लिए मोस्ट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था जो परसेंटेज। अब आज हम लोग पढ़ेंगे अनुपात, समानुपात और औसत के बारे में, क्योंकि ये दो टॉपिक ऐसे हैं जिससे डाटा इंटरप्रिटेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं अनुपात समानुपात की, ठीक। चलिए देखते हैं अनुपात समानुपात, जिसको हम लोग इंग्लिश में कहेंगे रेशियो एंड प्रोपोर्शन, ठीक है। तो सबसे पहले चीज़ हम लोगों को ये समझना होगा कि अनुपात होता क्या है और समानुपात क्या होता है। तो अनुपात की अगर हम लोग बात करें तो अनुपात ऐसी, देखिए अनुपात क्या है कि जैसे दो लोगों में कुछ चीज़ बांटना है तो किस अनुपात में आप बांटेंगे। अगर वो अनुपात एक अनुपात एक भी हो सकता है। जैसे मान लीजिए दस हज़ार रुपये है और दो भाइयों में बांटना है तो क्या हो गया, तो एक हिस्सा उसके पास जाएगा और एक हिस्सा दूसरे के पास जाएगा। जैसे कि दस हज़ार रुपये है, दो भाइयों में बांटना है तो पाँच हज़ार इसको दिया, पाँच हज़ार इसको दिया। अब यही अनुपात अगर दो अनुपात तीन में कहा जाए कि दस हज़ार रुपये को दो अनुपात तीन में बांटना है तो दूसरा मतलब क्या होता है कि पाँच हिस्सा हो गया। दो अनुपात तीन का मतलब हो गया दो और तीन पाँच, पाँच हिस्से में दूसरा हिस्सा जाएगा एक के पास और तीसरा हिस्सा जाएगा दूसरे के पास। तो इस तरीके से हम लोग अनुपात समानुपात को डिफाइन कर सकते हैं। और अगर समानुपात को बात करें तो समानुपात क्या होता है कि दोनों को जैसे मान लीजिए समानुपात की अगर हम लोग बात करें, जैसे हम लोग लिख सकते हैं दो अनुपात तीन या दो बटे तीन। देखिए अनुपात को हम लोग बटे में साइन में शो कर सकते हैं, और समानुपात का देखिए साइन ये होता है और अनुपात का साइन आपको पता है कि क्या होता है, इस तरीके से। तो अगर दो अनुपात तीन समानुपात है किसके, चार अनुपात छः के, ये हम कह सकते हैं कि चार अनुपात छः के समान है। क्यों है समान, देखिए बता दे रहे हैं। जो संख्या यहाँ पे है वही संख्या यहाँ पे निकल के आएगी। अगर इसका सबसे अच्छा उदाहरण क्या है कि आप क्रॉस मल्टीप्लाई करा दीजिए, ठीक है। तो दो का अगर हम छः में मल्टीप्लाई कराएंगे तो आ जाएगा बारह, और तीन का चार में मल्टीप्लाई कराएंगे तो बारह, यानी कि ये चीज़ें समान हो गई हैं, इसीलिए इसको कहते हैं समानुपात, ठीक है। तो सबसे पहले चीज़ें हम लोग पढ़ते हैं अनुपात समानुपात के बारे में। तो सबसे मेन चीज़ है कि आप ये देखेंगे ए अनुपात बी समानुपात सी अनुपात डी। अगर हम लोग बात करें तो ए को हम लोग कहते हैं प्रथमानुपात, बी की अगर हम लोग बात करें तो बी को कहते हैं द्वितीय अनुपात, सी की हम लोग बात करें तो सी को कहेंगे तृतीयानुपात, और डी की बात करें तो डी को कहेंगे हम लोग चतुर्थानुपात। ठीक है, अब इसको देखिए लिखने में कैसे, लिख, लिखने का तरीका क्या बनेगा इनका कि देखिए ए अपॉन बी समानुपात को हम लोग बराबर कहेंगे सी अपॉन डी। अब क्या करेंगे, cross multiply, A into D बराबर बी इंटू सी। अब देखिए इसमें कैसे सवाल पूछे जाते हैं वो हम आपको बता रहे हैं कि चार चीज़ें दी गई इसमें, जैसे मान लीजिए चार है तो उनमें से एक चीज़ आपको पता नहीं है तो वो पूछ लेगा कि इसकी जगह पे क्या आएगा। ठीक है, अब अगर मान लीजिए इस तरीके से नहीं करना है, इसको निकालना नहीं है, तो कैसे निकालेंगे कि बाहर बाहर का गुणा करा देंगे, अंदर अंदर का गुणा करा देंगे और उनको बराबर कर देंगे। बाहर का गुणा ए इंटू डी वही आ गया, अंदर अंदर का गुणा बी इंटू सी देखिए वही आ गया, तो इनको आपस में बराबर कर देंगे। जो भी चीज़ नहीं पता होगी आपको वो उससे हम लोग डिफाइन कर सकते हैं। कैसे, देखिए एग्जाम्पल एक बताते हैं कि हमने मान लिया कि आठ अनुपात चौबीस है, समानुपात कहा गया एक्स अनुपात छत्तीस, कि एक्स के स्थान पर क्या आएगा। ठीक है, तो वही अभी हमने बताया कि आपको बाहर बाहर का गुणा कराना है, अंदर अंदर का गुणा कराना है, तो बाहर बाहर का गुणा अंदर अंदर गुणा। तो अगर हम लोग ऐसा लिख सकते हैं इसको चौबीस इंटू एक्स बराबर आठ इंटू छत्तीस। ठीक है, अगर हम लोग इसको काटे तो आठ दिया चौबीस और तीन से काटेंगे तो बारह, तो एक्स की वैल्यू जो निकल के आई वो कितनी निकल के आ गई, बारह। ठीक है, अब इसी में हम लोग पढ़ेंगे मध्यानुपात के बारे में। सबसे पहली चीज़ मध्यानुपात होता क्या है? मध्यानुपात दो संख्याओं के बीच का अनुपात होता है। ठीक है, तो अब दो संख्याओं के बीच का अनुपात हम लोग कैसे निकालेंगे कि अगर मान लीजिए ए अनुपात बी आपको पता है और आपसे कहा गया है कि मध्यानुपात ज्ञात कीजिए, तो मध्यानुपात का मतलब होता है under root A into B. जैसे कि एक छोटा सा एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं कि चार अनुपात नौ का मध्यानुपात कितना होगा, चार अनुपात नौ का मध्यानुपात कितना होगा। तो देखिए करना क्या होगा कि आपको चार का गुणा नौ में कराएंगे तो निकल के कितना आया, छत्तीस आया, और जब छत्तीस आया तो इसका आंसर कितना बनेगा, छः। तो इसका जो मध्यानुपात है उसको हम क्या कहेंगे, छः है। ठीक है, अब आप दो सवाल हम आपको दे रहे हैं, इसको कमेंट में करके बताएंगे आप कि तीन और सत्ताईस का कितना होगा, ठीक है, तीन और सत्ताईस का कितना होगा और आठ और अठारह का मध्यानुपात कितना होगा। तो इनके आंसर आप कमेंट पर शेयर करेंगे कि आप, आपके आंसर क्या है, ठीक है। चलिए अब हमने पढ़ लिया मध्यानुपात, अब आगे चल के देखते हैं हम लोग वर्गानुपात के बारे में, ठीक है। अब वर्गानुपात क्या होता है, जैसे मान लीजिए सपोज तीन अनुपात पाँच का रेशियो दिया गया, वैसे कहा गया कि आप वर्गानुपात में चेंज कीजिए। तो वर्गानुपात का मतलब यहाँ से समझ में आ रहा होगा कि वर्ग करना है हमें, उन अनुपातों का वर्ग करना। तो तीन का वर्ग कितना हुआ, नौ, थ्री स्क्वायर, और इसमें पाँच का वर्ग कितना हुआ, पच्चीस। तो जो आंसर बनेगा इसका बनेगा नौ अनुपात पच्चीस, ठीक है। चलिए अब हम आपको सिखाते हैं कि जब आपको दो अनुपात पता है और उनसे तीन अनुपात कैसे निकाले जाते हैं क्रम से, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि ए अनुपात बी और बी अनुपात सी दिया गया है। अब आपसे कहा गया है कि इसे ए अनुपात बी अनुपात सी में बदलिए, ठीक है। तो अब देखिए इसका तरीका क्या होता है कि भाई ए अनुपात बी लिखा हमने और बी को जस्ट बी अनुपात सी लिख दिया उसके नीचे, ठीक है। अब देखिए इसका इसका गुणा कराएंगे हम लोग इसमें बी गुणा सी, ठीक, फिर इसका इसमें गुणा कराएंगे बी गुणा बी, फिर ए का इसके साथ गुणा करा देंगे ए इंटू बी। अब जैसे इसके हम एग्जाम्पल लेके चलते हैं, जैसे आपको पता है, पहले इसको हटा दें, आपको पता है कि ए अनुपात बी है वो है दो अनुपात तीन, ठीक। फिर बी अनुपात सी है वो आपको पता है कि चार अनुपात पाँच है, बिल्कुल ध्यान समझिए। ए अनुपात बी है दो अनुपात तीन, बी अनुपात सी है चार अनुपात पाँच। तो आपसे पूछा गया है कि ए अनुपात बी अनुपात सी ज्ञात कीजिए, ए अनुपात बी अनुपात सी ज्ञात कीजिए। तो फिर से वही तरीका करेंगे हम लोग जो अभी हमने आपको बताया कि दो अनुपात तीन और इसके नीचे लिखा चार अनुपात पाँच, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे हम लोग। तो तीन का पहले करेंगे पाँच से मल्टीप्लाई करिए, तीन पच पंद्रह, फिर तीन का मल्टीप्लाई करेंगे चार से, तीन चौको बारह, फिर दो का मल्टीप्लाई करेंगे चार से, यानी दो चौको आठ। तो जो ए अनुपात बी अनुपात सी निकल के आया है वो क्या है, आठ बारह पंद्रह का, ठीक है। इसको देखिए दूसरे तरीके से कैसे हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन पता है, बी अनुपात सी बराबर चार अनुपात पाँच पता है, तो अगर आपसे ए अनुपात बी अनुपात सी पूछा जा रहा है तो हम इसको दूसरे तरीके से कैसे हम बताते हैं, देखिए। सॉरी, तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पे लिखिए ए अनुपात बी अनुपात सी जो आपको निकालना है। अब तुम्हें दिया क्या गया था, ए और बी के बीच अनुपात दो अनुपात तीन और बी और सी के अनुपात चार अनुपात पाँच। चलिए देखिए जिसके बगल में जो जगह खाली है उसमें वही संख्या भरना है। जैसे तीन के बगल में जगह खाली है तो इधर तीन भर दीजिए, चार के बगल में जगह खाली है तो यहाँ पे चार भर दीजिए और आपस में मल्टीप्लाई करा दीजिए। तो देखिए चार दूनी आठ, तीन चौको बारह और पाँच तिया पंद्रह, तो इसका जो आंसर बनेगा आठ बारह पंद्रह। देखिए ये जो तरीका है, ये वाला जो हमने बताया दूसरा वाला, इसमें बहुत सारी संख्याओं का आप अनुपात निकाल सकते हैं। कैसे, एक एग्जाम्पल और हम आपको कराते हैं, ठीक है। जैसे ए अनुपात बी बराबर दिया गया है तीन अनुपात चार, बी अनुपात सी बराबर दिया गया है दो अनुपात एक, सी अनुपात डी बराबर दिया गया है पाँच अनुपात सात, ठीक है। अब आपसे कहा गया है कि ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी ज्ञात कीजिए। तो इसको देखिए वैसे ही तरीके से हम बताएंगे जो अभी हमने बताया था। जैसे इसमें लिखा तीन चार दो एक और पाँच सात, ठीक है। अब यहाँ पे आ नहीं रहा होगा, इधर पे दिख नहीं रहा होगा आपको, चलो साइड से कर दे रहे, ठीक है। ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, ठीक है। अब इसको देखिए कैसे करेंगे। ए अनुपात बी की जगह है तीन अनुपात चार, बी अनुपात सी की जगह क्या है दो अनुपात एक, और सी अनुपात डी की जगह क्या है पाँच अनुपात सात। अब देखिए जिसके बगल में जो जगह खाली वही संख्या भर देंगे। तो चार के बगल में खाली चार, इस चार के बगल में खाली फिर चार, इस एक के बगल में खाली एक, इस दो के बगल में खाली दो, इस पाँच के बगल में खाली पाँच, फिर पाँच, बस आपस में मल्टीप्लाई करा देंगे सिंपल। कैसे, तीन दूनी छः पंचे तीस, चार दूनी आठ पंचे चालीस, चार पंचे बीस, सात चौको अट्ठाईस, ठीक है, अब देखिए ये अगर सारी संख्या अगर किसी भी संख्या से डिवाइड हो रही है तो उसको काट देंगे, अगर नहीं हो रही तो फिर यही आपका आंसर। देखिए हमें दिख रहा है कि यहाँ पे क्या है, दो से डिवाइड हो जाएगा, तो दो से काट दीजिए इसको, पंद्रह हो जाएगा, ये बीस हो जाएगा, ये दस हो जाएगा और ये चौदह हो जाएगा। तो जो आंसर निकल के आया, अब ये संख्या किसी से कटेगी नहीं, तो आंसर आपका क्या आया, पंद्रह अनुपात बीस अनुपात दस अनुपात चौदह। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि जैसे मान लीजिए x अनुपात y आपको पता है, x अनुपात y पता है आपको तीन अनुपात चार है। फिर आपसे कहा जा रहा है कि four x minus two y अनुपात four x plus two y, इसके बाद अनुपात ज्ञात करना है आपको। जब x और अनुपात y का मान दिया गया है तीन अनुपात चार है, तो आपसे पूछा गया है कि four x minus two y अनुपात four x plus two y का वैल्यू कितना होगा, वो भी अनुपात में ही आपको बताना है क्योंकि अनुपात बीच में लगा है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपको समझनी होगी कि अगर x पहले नंबर पे है और यहाँ पे तीन पहले नंबर पे, तो ये x का मान हो गया और ये y, देखिए y का मान कितना हो जाएगा चार, तो उठा के ये जो वैल्यू है इसमें पुट करा देंगे। कैसे कि अगर हमने चार एक्स लिखा है और x की जगह अगर हमने तीन पुट कराया तो चार तिया कितना हो गया बारह माइनस, अब y की जगह अगर हम लोग चार करा दें तो y, ये देखिए मल्टीप्लाई में है, ऐसा नहीं करिए y की जगह चार लिख देंगे तो चौबीस कर देंगे उसको, ऐसा नहीं है। तो ये दो जो है वो मल्टीप्लाई में है, तो दो चौको आठ हो जाएगा ये अनुपात, फिर यही वैल्यू इसमें आ जाएगी लेकिन इसमें प्लस लगा है। तो यहाँ से जो निकल के आया वो आया चार और यहाँ से जो निकल के आया वो आया बीस। तो अगर हम इसको चार से काट दें, क्योंकि ये कट जाएगा चार से, इसलिए इसको काट देंगे, तो चार एकम चार और चार पंचे बीस, तो जो इसका आंसर बनेगा वो बनेगा एक अनुपात पाँच। ठीक है, एक क्वेश्चन और करा देते हैं हम इस तरीके का। इसमें कहा गया कि m और n की, m अनुपात n की जो वैल्यू है वो है पाँच अनुपात सात। कह रहा है कि five m plus two n अनुपात five m minus two n की वैल्यू ज्ञात करनी है आपको। Five m plus two n अनुपात five m minus two n की वैल्यू आपको ज्ञात करनी है। क्या निकल के आएगा?
तो इसमें भी पहले की तरह करेंगे, क्या करेंगे, देखिए m पहले नंबर पे है और यहाँ पे पहले नंबर पे कौन सा है, पाँच। तो m के स्थान पर हम लोग पाँच रखेंगे और n के स्थान पर हम लोग क्या रखेंगे, सात रखेंगे। तो उठा के इसमें वैल्यू पुट जैसे ही कराएंगे तो यहाँ पे पाँच अगर पुट कराया तुमने m की जगह पे तो पच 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 क्या हो जाएगा, पाँच का मल्टीप्लाई पाँच में यानी पचम पच्चीस। फिर यहाँ n की जगह आपने सात रखा तो क्या हो जाएगा, दो सत्ते चौदह अनुपात यहाँ पे फिर पच्चीस और माइनस के चौदह। तो जैसे इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा उनतालीस और ये बचेगा ग्यारह। तो जो इसका आंसर बनेगा वो बचे बनेगा क्या, उनतालीस अनुपात ग्यारह। आइए देखते हैं वो क्वेश्चन जो आपकी पिछली परीक्षा में पूछा गया था, बिल्कुल इस इसी तरीके से था। क्या है कि x अनुपात y की जो वैल्यू दी गई है सात अनुपात नौ है और आपसे पूछा गया था कि भाई three x minus five y अनुपात फोर एक्स प्लस वाई, इसकी वैल्यू आपको ज्ञात करनी थी। तो ये आपका पिछली परीक्षा में पूछा हुआ क्वेश्चन था, 2019 में आया था ये क्वेश्चन। तो आपको देखिए लगाना कैसे, जैसे अभी हमने बताया है कि x की वैल्यू कौन सी है, सात है, और y की वैल्यू कौन सी है, नौ। तो अब इसको उठा के इसमें पुट, पुट करा देंगे। तो जैसे ही हम लोग पुट कराएंगे इसको तो सात तिया कितना होता है, इक्कीस होता है, और नौ पुट कराएंगे तो कितना होता है, पैंतालीस होता है, पाँच नौ पैंतालीस, ठीक है। फिर यहाँ पे सात रख देंगे तो सात चौको अट्ठाईस, प्लस वाई की जगह नौ रख देंगे तो सीधे सीधे नौ रखेंगे यहाँ पे। अब यहाँ देखिए प्लस का इक्कीस और माइनस का पैंतालीस है, तो माइनस की वैल्यू ज़्यादा है तो जो आंसर आएगा वो माइनस में ही आएगा, लेकिन ये जो प्लस है वो घटा देगा इसको। तो अब देखिए इक्कीस और पैंतालीस में अगर हम लोग करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस के चौबीस, ठीक है, क्योंकि माइनस की वैल्यू ज़्यादा थी इसलिए माइनस के चौबीस आ गया। अब इनको हम जो लोग जैसे ही ऐड करेंगे तो ये कितना होता है, नौ आठ सत्रह सैंतीस, ठीक है। तो ये जो आंसर बना है वो आपका आंसर आया था माइनस के चौबीस अनुपात सैंतीस, या आपके ऑप्शन में था क्या कि माइनस के चौबीस बटे सैंतीस, तो दोनों एक ही चीज़ है ये, बिल्कुल सिमिलर, ठीक, दोनों एक ही चीज़ है, चाहे इस इसको इस तरीके से लिख सकते हैं चाहे वो इस तरीके से लिखते हैं, तो आंसर वही बनेगा आपका, ठीक है। चलिए ये हम लोगों ने देखा कि भाई समानुपात समानुपात अनुपात के बारे में। चलिए आइए हम लोग देखते हैं एक और प्रश्न जो पिछली परीक्षा में पूछा गया था आपका, ठीक है। क्या कहा गया था इस सवाल में कि दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात सात है, दो संख्याएं जो है वो अनुपात दिया गया है तीन अनुपात सात। फिर कहा गया यदि इन दोनों संख्याओं में आठ जोड़ दिया जाए, मतलब अगर दोनों संख्याओं में आठ जोड़ दिया जाए तो इनका अनुपात पाँच अनुपात नौ हो जाता है, ठीक है। अब एक चीज़ और समझेंगे यहाँ पे, जब भी आप इस तरीके के सवाल करेंगे और अगर अनुपात हटाएंगे तो उनके साथ x लग जाता है, थ्री एक्स या कोई भी वो मान सकते हो आप, वाई मान सकते हो, जेड मान सकते हो, ए मान सकते हो। और इसमें भी जब जैसे ही अनुपात हटेगा तो क्या हो जाएगा, सेवन एक्स। अब वो ये सवाल कह रहा है कि भाई प्रत्येक संख्या में, अब संख्या ये है आपकी तीन एक्स और सात एक्स, कह रहा है कि यदि इन दोनों संख्याओं में आठ जोड़ दिया जाए तो अब इसमें भी आठ जोड़ेंगे तो क्या करेंगे, थ्री एक्स प्लस एट, और इसमें भी अगर हम लोग आठ जोड़ेंगे तो क्या, क्या लिखेंगे, सेवन एक्स प्लस एट। तो उनका अनुपात पाँच अनुपात नौ हो जाता है, यानी कि कितना हो जाता है, पाँच अनुपात नौ, यानी कि ये डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, अब आपको निकालना है कि वे संख्याएं कौन सी हैं, वे संख्याएं कौन सी हैं ये आपको बताना है। तो सबसे पहली चीज़ देखो यहाँ पे, अगर हम लोग देखिए कह रहा है कि तीन अनुपात सात है, कोई भी संख्या भी तीन अनुपात सात है, उसमें हम आठ जोड़ें तो वो संख्या क्या, अनुपात क्या बन जाता है, पाँच अनुपात नौ बन जाता है। ठीक है, अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे भाई, इन अनुपात हटेगा तो एक्स आएगा तो ये पहली संख्या हो गई, इसमें अनुपात हटेगा तो इसमें भी एक्स आएगा तो ये दूसरी संख्या हो गई सेवन एक्स। अब कह रहा है इन दोनों में आठ जोड़ दिया जाए तो दोनों में हमने आठ जोड़ दिया, फिर इसके बाद अनुपात क्या बन जाता है, पाँच अनुपात नौ, यानी कि पाँच बटे नौ। अब देखिए एक्स की वैल्यू हम लोग फाइंड करेंगे कैसे, क्रॉस मल्टीप्लाई कराया हम लोगों ने, तो कुछ भी लिख दो, लिख सकते हो आप, ये, ये पहले लिख लीजिए, नौ तीन सत्ताईस एक्स नौ आठ बहत्तर, पाँच सते पैंतीस एक्स और पाँच अट्ठे चालीस। देखिए चालीस यहाँ ले आएंगे, प्लस का चालीस है और इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, और सत्ताईस उधर ले जाएंगे तो ये प्लस का है उधर जाके माइनस में हो जाएगा, तो पैंतीस में से सत्ताईस चले जाएंगे तो कितना बचेगा, ये पहले घटाइए, आठ एक्स बचेगा, और बहत्तर में चालीस घटा दीजिए तो कितना आ जाएगा, थर्टी टू यानी कि बत्तीस। अब x की वैल्यू कैसे निकालेंगे, इसका डिवाइड कर देंगे क्योंकि ये मल्टीप्लाई में और सामने वाले में अगर बराबर में जाएगी जो भी चीज़ मल्टीप्लाई की वो डिवाइड हो जाती है, तो x आठ से ये कट जाएगा तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार। अब उठा के आपको देखिए संख्याएं बतानी है तो चार की वैल्यू कहाँ रखनी पड़ेगी, संख्याओं में रखनी पड़ेगी। तो भाई अगर हमने ये वैल्यू पुट कराई इसमें तो तीन चौको कितना हो गया, बारह, पहली संख्या बारह, और दूसरी संख्या क्या बनी, सात चौको अट्ठाईस। तो आपके ऑप्शन में भी था कि वे संख्याएं कौन सी हैं, तो पहला जो भी ऑप्शन है बारह और अट्ठाईस, उसका आंसर सही होगा। तो ये देखा हम लोगों ने अनुपात समानुपात के कुछ क्वेश्चन, और इन्हीं से आपको मदद मिलेगी डाटा इंटरप्रिटेशन में। ठीक है, तो अब हम अगला वीडियो, अगला वीडियो लेके आएंगे एवरेज का, यानी कि औसत का, जो कि वो भी इम्पोर्टेंट है डाटा इंटरप्रिटेशन के लिए। ठीक है, आप लोग बने रहिए हमारे साथ। Thank you.